Friends good morning. Stations and places में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को एक 27 डिब्बे वाला रेक दिखाएंगे जो मोहिबुल्लापुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर खड़ा हुआ है। आप लोग गिनती करते जाइएगा, एक दो तीन चार, तो यहाँ से तीन कोच और ये एसी वाला चार कोच हो गए हैं। तो यहाँ से आप गिनना शुरू कीजिएगा। बाकी चलती हुई ट्रेन से भी मैं आप लोगों को व्यू दिखाऊंगा। तो कुल मिलाकर 27 कोचेज़ हैं इस ट्रेन में, जो कि अब तक की सबसे लंबी ट्रेन है जो मोहिबुल्लापुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर खड़ी हुई है। क्योंकि अभी तक जितनी भी ट्रेनें हमने जो देखी हैं वो 24 कोचेज़ वाली ट्रेनें देखी हैं। ख़ास तौर से कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन पर जो जोगबनी जोगबनी से आनंद विहार के बीच में चलने वाली सीमांचल एक्सप्रेस ट्रेन है, उसमें 24 कोचेज़ लगे हुए देखे हैं। और जो अवध एक्सप्रेस है जो गोरखपुर से बांद्रा या मुजफ्फरपुर से बांद्रा चलती है, उसमें भी हम देख चुके हैं। तो अब चलती हुई ट्रेन से आप लोग कोचेस को गिन सकते हैं कि कितने कोचेस लगे हुए हैं और क्या 27 कोचेस से भी लंबी ट्रेन कोई होती है, या कह सकते हैं कि कोई 26 कोच वाली भी कोई लंबी ट्रेन होती है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया 24 कोच वाली ट्रेन या इससे भी कोई लंबी ट्रेन हो सकता है। 24 कोचेस से लंबी वाली ट्रेन भी देश में कहीं चलती हो और मुझे उसके बारे में जानकारी ना हो। आप लोगों को अगर जानकारी हो तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। फ़िलहाल आप लोग देखते जाइएगा। तो काफ़ी लंबा रेक है, खाली ट्रेन का रेक खड़ा हुआ है। और इस तरह से अगर हम पूरे एक यार्ड की बात करें जहां पर कहीं भी क्रॉसओवर बना हुआ है एक छोर से दूसरे छोर तक, तो एटलीस्ट 25 कोच वाली ट्रेन मोहिबुल्लापुर रेलवे स्टेशन पर पूरी तरह से खड़ी हो सकती है। एक अनुमान के अनुसार जो मैंने अंदाज़ा लगाया पैदल चल के और कोचेस की संख्या को गिनकर। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी लंबी ट्रेन। ये रेक किस ट्रेन का है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि कहीं पर भी कोई बोर्ड नहीं लगा हुआ था सोर्स और डेस्टिनेशन का। हाँ, लेकिन ये जो कोचेज़ हैं ये सभी पूर्वोत्तर रेलवे के हैं, सभी पर एनी एनी लिखा हुआ है। आप चाहे देख सकते हैं यहाँ पर एसी वाले कोच पर भी। अगर आप लोगों को जानकारी है कि ये रेक किस जगह से आया है, किस ट्रेन का है, तो आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो एक 27 डिब्बे वाली ट्रेन का रेक मोहिबुल्लापुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो से हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा।
अगर आप लोग भी हमें वीडियो भेजना चाहें तो भेज सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर वीडियो की शुरुआत में दिया हुआ है, वहाँ व्हाट्स से व्हाट्सअप नंबर लेकर टेलीग्राम या व्हाट्सअप के माध्यम से वीडियो भेज सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद।